स्वतंत्र भारत वज्रोत्सवम के समापन समारोह के तहत राज्य भर में एक करोड़ वृक्षारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इसके अंतर्गत मंत्री हरीश राव ने सिद्दीपेट जिले में रंगनायक सागर परियोजना में पौधारोपण किया।
विधायक पद्मा देवेंद्र रेड्डी ने मेदक जिले के रामायमपेट में पौधे लगाए। अधिकारियों ने जिले भर में एक दशमलव इकतालीस लाख पौधे लगाने का लक्ष्य रखा है। हरित हारम के हिस्से के रूप में मंत्री एर्राबेल्ली दयाकर राव ने जनगाम जिले के पालाकुर्ती सोमनाथ स्मृति वन में पौधे लगाए। इस बीच सीएम केसीआर ने रंगारेड्डी जिले के मोइनाबाद मंडल के मंचीरू में एक करोड़ वृक्षारोपण कार्यक्रम की शुरुआत की। फॉरेस्ट पार्क में पौधारोपण कार्यक्रम शुरू किया गया। इसी अवसर पर सीएम द्वारा पार्क का भी औपचारिक उद्घाटन किया गया। इस पार्क को 360 एकड़ क्षेत्र में शहरी फेफड़ों के हिस्से के रूप में एक नई थीम के साथ विकसित किया गया, जो मानसिक उत्साह और सुखद वातावरण प्रदान करता है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज Telangana का दौरा करेंगे। खम्मम सार्वजनिक बैठक में शामिल होंगे और बीजेपी कोर कमेटी के साथ मुलाकात करेंगे।
खम्मम में बीजेपी रैतु गोसा बीजेपी भरोसा एक खुली बैठक कर रहे हैं। अमित शाह इस बैठक में तीन घंटे 45 मिनट से लेकर चार घंटे 35 मिनट तक हिस्सा लेंगे। वह इस सभा में उन नीतियों और कल्याणकारी फैसलों के बारे में बोलेंगे जो भाजपा Telangana में सत्ता में आने पर लाएगी। अमित शाह इस बैठक के बाद पार्टी से जुड़ी बैठकों में हिस्सा लेंगे। इसमें प्रदेश के नेताओं को चुनावी रणनीति पर दिशा निर्देश दिया जाएगा। साथ ही बस यात्राओं की तारीखों भी सुनिश्चित की जाएगी। इन बैठकों के बाद केंद्रीय मंत्री अमित शाह शाम पाँच बजकर पैंतालीस बजे हेलीकॉप्टर से गन्नावरम लौटेंगे। वहां से शाम छः बजकर पच्चीस मिनट बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे। अमित शाह का Telangana दौरा कई बार टल चुका था। इस बार वैसे ही अमित शाह का Telangana में सफल दौरा होने की उम्मीद है। बीजेपी के प्रदेश नेता भी अमित शाह के दौरे को लेकर उत्सुक है। खम्मम सभा की तैयारियों को पूरी कर ली गई है।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने कहा, हरिता हारम एक महान कार्यक्रम है। उन्होंने याद दिलाया, पौधों की सुरक्षा करना सभी की जिम्मेदारी है।
मुख्यमंत्री केसीआर के विचार से हरिता हारम कार्यक्रम एक महायज्ञ की तरह आयोजित किया जाएगा। हरिता हारम कार्यक्रम के हिस्से के रूप में उन्होंने मारेडपल्ली के सरकारी कॉलेज में पौधे लगाए। पिछले नौ वर्षों में से प्रदेश में सात दशमलव सात प्रतिशत हरियाली बढ़ी है। कहा, हरियाली से सड़कें सुहावनी लगती है। आने वाली पीढ़ियों को संपत्ति और फर्श नहीं बल्कि स्वच्छ हवा दी जानी चाहिए।
मुख्यमंत्री केसीआर ने वेमुलवाड़ा विधायक चेन्नमनेनी रमेश बाबू को राज्य कृषि क्षेत्र मामलों पर सरकारी सलाहकार नियुक्त किया है। वह कैबिनेट स्तर के इस पद पर पाँच साल तक बने रहेंगे। सीएम केसीआर के फैसले के मुताबिक राज्य सरकार ने आदेश जारी कर दिए हैं।
विधायक चेन्नमनेनी रमेश बाबू ने कृषि अर्थशास्त्र में शोध करने के बाद जर्मनी के प्रतिष्ठित हम्बोल्ट विश्वविद्यालय से पीएचडी की डिग्री प्राप्त की है। राज्य का कृषि क्षेत्र दिन ब दिन विकसित हो रहा है और देश में नंबर एक स्थान पर पहुंच रहा है। इस संदर्भ में मुख्यमंत्री ने शोध छात्र, प्रोफेसर और कृषि अर्थव्यवस्था के व्यापक अनुभव और व्यापक ज्ञान का उपयोग विकास के लिए करने का निर्णय लिया है। राज्य के किसानों और कृषि की इस पृष्ठभूमि में पता चला है कि उन्हें इस पद पर नियुक्त किया गया है।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने प्रशंसा की। केसीआर ने वह विकास किया है जो 70 वर्षों में भारत में किसी भी नेता को करना चाहिए। मुख्यमंत्री केसीआर के निर्देशानुसार 18 वर्ष की आयु पूरी कर चुके प्रत्येक मछुआरों को सदस्य शीर्ष दिया गया है।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव और विधायक मंचिरेड्डी किशन रेड्डी ने रंगारेड्डी जिले इब्राहिमपट्टनम में विभिन्न विकास कार्यक्रमों के शिलान्यास और उद्घाटन समारोह में भाग लिया। मत्स्य पालन विभाग के तत्वाधान में राज्य भर में फिश फ्राई वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। जाति पेशा वाले लोगों के लिए भवन बनाए जाएंगे। उन्होंने कहा, इब्राहिमपट्टनम के बड़े तालाब में दो करोड़ फिश फ्राई वितरित किए जाएंगे। पिछली सरकारों ने मछुआरों के लिए कोई मदद नहीं की। उनकी सरकार गंगा पुत्रों और मोदी राज के विकास के लिए अथक प्रयास कर रही है।
उस्मानिया यूनिवर्सिटी की पूर्व वीसी डॉक्टर नवनीत राव का निधन हो गया। नवनीत राव ने वर्ष 1985 से लेकर इक्यानवे के बीच ओयू कुलपति के रूप में कार्य किया। नवनीत राव ने सार्वजनिक उद्यम संस्थान के निदेशक के रूप में भी काम किया है।
डॉक्टर नवनीत राव के निधन पर ओयू के प्रोफेसरों और छात्रों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। बीआरएस नेता दासोजी श्रवण ने नवनीता राव के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया। उन्होंने एक गतिशील प्रशासक के रूप में नवनीत राव की प्रशंसा की। ओयू की प्रतिष्ठा बढ़ाने के अलावा वंचित छात्रों के जीवन के जीवन में सुधार लेकर आए हैं। उन्होंने याद दिलाया, उस्मानिया विश्वविद्यालय के प्रशासन में उन्होंने राजनीतिक हस्तक्षेप के आगे घुटने नहीं टेके और आत्मनिर्भरता जारी रखी। उन्हें एक छात्र नेता और फिर आईपीई में सहायक प्रोफेसर के रूप में उस्मानिया के साथ मिलकर काम करने का सौभाग्य मिला। श्रवण ने नवनीत राव की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की।
विधायक के पी विवेकानंद ने कहा, खेल से व्यक्ति को शारीरिक व मानसिक मजबूती मिलती है। उन्होंने कुतुबुल्लापुर में इन्फिनिटी स्पोर्ट्स जोन की शुरुआत की।
विधायक के पी विवेकानंद ने कुतुबुल्लापुर निर्वाचन क्षेत्र के डिवीजन 130 सुभाष नगर में एक नए इन्फिनिटी स्पोर्ट्स जोन का उद्घाटन किया। इस मौके पर विधायक ने आयोजकों को बधाई दी। विधायक ने सुझाव दिया, घर में टीवी और सेलफोन तक ही सीमित न रहे, बाहर जाना और ऐसे खेल खेलना जिनसे शरीर को काम मिलता है, बहुत फायदेमंद होता है। शरीर से पसीना निकलेगा और आप स्वस्थ रहेंगे और तनाव दूर होगा।
टीपीसीसी के उपाध्यक्ष संगी शेट्टी जगदीश्वर राव ने बीसी के अधिकारों और राज्य का दर्जा प्राप्त करने के लिए बीपी मंडल की सेवाओं की प्रशंसा की। वह बीपी मंडल की 105वीं जयंती मनाने के लिए चिक्कड़पल्ली म्यूनिसिपल मार्केट में कांग्रेस नेताओं द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्य अतिथि थे।
संगी शेट्टी जगदीश्वर राव ने बीपी मंडल के चित्रपट पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। जगदीश्वर राव ने आरोप लगाया, जब बीपी मंडल बीसी के अधिकारों के लिए लड़ रहे थे तो आज के सभी शासकों ने बाधा डाली थी। संगी शेट्टी जगदीश्वर राव ने आज के युवाओं से बीपी मंडल की महत्वाकांक्षा को हासिल करने के लिए एकजुट होने का आह्वान किया।
वरिष्ठ नेता आनंद कुमार गौड़ ने केसीआर से अपील की, गोशामहल बीआरएस का टिकट ऐसे नेता को दिया जाए जो हमेशा लोगों की नज़रों में रहे। पिछले तीस वर्षों से चाहे वह हारे या जीते, वह लोगों के लिए उपलब्ध रहे हैं।
बीआरएस नेता एम आनंद कुमार ने कहा, गोशामहल निर्वाचन क्षेत्र जामबाग में मोज मजाही मार्केट, ट्रुप बाजार और पुतली बाउली में सीवेज लाइन की समस्या हो गई। पिछले कई वर्षों से स्थानीय विधायक व पार्षद के ध्यान में लाई गई समस्या का समाधान नहीं हुआ है। बीएचएमसी अधिकारियों की पहल से एक सप्ताह के अथक परिश्रम से स्थानीय सड़क की समस्या का समाधान हो गया। आनंद गौड़ ने मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव का ध्यान इस ओर दिलाया। स्थानीय लोगों ने काम पूरा करने के लिए आनंद कुमार गौड़ को सम्मानित किया। इसी तरह उन्होंने सड़क निर्माण के लिए कहा और वादा किया कि 10 दिन के अंदर सड़क बन जाएगी। आनंद कुमार गौड़ ने सुझाव दिया, चुनाव के मद्देनजर कुछ लोग टिकट के लिए सामने आ रहे हैं, उनसे सतर्क रहने की जरूरत है।
वंगा मधुसूदन रेड्डी ने करमन घाट चौराहे के पास विधायक सुधीर रेड्डी का प्रतीकात्मक पुतला फूका। पुलिस मधुसूदन रेड्डी को गिरफ्तार कर इब्राहिमपट्टनम पुलिस स्टेशन ले गई।
नगर सेवक वंगा मधुसूदन रेड्डी ने कहा, अगर हमलावरों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई तो वह आत्महत्या करने के लिए तैयार है। शहरी रंगारेड्डी जिला अध्यक्ष सामा रंगारेड्डी और एलबी नगर भाजपा नगर सेवकों ने बीआरएस नेताओं द्वारा चंपापेट भाजपा नगर सेवक वंगा मधुसूदन रेड्डी के घर पर हमले की कड़ी निंदा की। वंगा मधुसूदन ने विधायक सुधीर रेड्डी के रिश्तेदार एलबी नगर एसपी जानकी रेड्डी को निलंबित करने की मांग की है। वंगा मधुसूदन रेड्डी ने आरोप लगाया, श्रीनिवास जो सिटी कमिश्नरेट के तहत मलकपेट सीआई के रूप में काम कर रहे थे, को नियमों के खिलाफ राचाकोंडा कमिश्नरी के तहत सरूर नगर सीआई के रूप में लाने के पीछे विधायक सुधीर रेड्डी का हाथ था।
मेडिपल्ली पुलिस स्टेशन के आसपास डकैती की घटना हुई है। काकतिया कॉलोनी में रहने वाली महिला अजीज फातिमा अपनी बेटी को बीमार होने के कारण अस्पताल ले गई। चोरों को लगा कि यह बात है और घर का ताला तोड़कर कीमती सामान ले गए।
बोर्ड उप्पल काकतिया नगर मेडिपल्ली जिला मेडिपल्ली पुलिस स्टेशन में चोरी हुई। अब्दुल वसीम, अजीज फातिमा पत्नी और पति। पति वसीम दुबई में रहते हैं। पत्नी एक साल से काकतिया कॉलोनी रोड नंबर टू बाई सी मेडिपल्ली मंडल में अपने तीन बच्चों के साथ रहती है। इसी क्रम में उसके बच्चों की तबीयत ठीक नहीं होने के कारण वह अपने रिश्तेदारों के घर चली जाती है और वहीं रहती है। घर पर ताला लगा होने के कारण रात के समय चोरों ने घर का ताला तोड़ दिया। पेयर से तीस तोला सोना, लैपटॉप और दो सेल फोन चुरा ले गए। सुबह जब गृहस्वामी ने देखा ताले टूटे हुए थे तो उसने यह सोचकर पुलिस को सूचना दी, शायद घर में चोर छिपे होंगे। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पीड़ितों ने पुलिस से चोर को जल्द पकड़ने और उनके आभूषण बरामद करने की मांग की।
कमांड कंट्रोल सीआई श्रीनिवास ने शराब के नशे में गाड़ी चलाई और सिकंदराबाद के बोलाराम पुलिस स्टेशन क्षेत्र में एक सब्जी वाहन को टक्कर मार दी। हादसा सामने से आ रही सब्जी गाड़ी से टकराने से हुई।
पुलिस ने कहा, श्रीनिवास वर्तमान में कमांड कंट्रोल सेंटर में सीआई के रूप में कार्यरत है। दुर्घटना का कारण तेज रफ्तार थी। वह शराब के नशे में था और उसने अपनी कार के सामने आ रही सब्जी की गाड़ी को टक्कर मार दी। परिणाम स्वरूप वैन में सवार श्रीधर गंभीर रूप से घायल हो गए। वैन के चालक को सनशाइन अस्पताल ले जाया गया। परिजनों ने कहा, उसकी हालत गंभीर है। मालूम हो, श्रीनिवास फिलहाल डीएसपी प्रमोशन में है। दुर्घटना में शामिल कार और वैन को बोलाराम पुलिस स्टेशन में स्थानांतरित कर दिया गया।
देश भर में अलग अलग मौसम के हालात है। इकतीस प्रतिशत क्षेत्रों में गंभीर शुष्क मौसम का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय मौसम विभाग ने बुलेटिन जारी कर कहा है, इसकी तीव्रता मध्यम से गंभीर है।
आईएमडी ने कहा, इन स्थितियों का कृषि, फसल की पैदावार और मिट्टी की नमी पर बड़ा प्रभाव पड़ेगा। आईएमडी ने घोषणा की है, बारिश की कमी है। पिछले महीने से मानसून कमजोर है। देश भर में अगस्त महीने में अब तक बारिश का।